नमस्कार मित्रों भाईयों बहनों जैसे हम लोग हरियान आज के करकम में मिलते रहे हैं आज भी मैं करोना के विश्य को लेकर अन्य कुछ बातों पर भी आपके सामने अपने विचार रख रहा हूं करोना के समंद में तो हमको मालूम है कि लगभग 40 दिन का कारेकाल हो चुका है और बखुबी हरियान का बच्चा-बच्चा, हरनागरिक, एड्मिस्टेशन के सब लोग हमारे कोरोना वारियर्स, वालन्टियर्स, समाज से भी संस्थाएं, किसान, मजदूर, सब लोग इस काम में कोरोना से लड़ाई लड़ रहे हैं इसी बीच में कुछ अन्य गतिविधियों को लेकर के भी समय समय पर हम अपनी बाच्चीत रखते रहे हैं आज एक बहुत महत्री चाचा करना चाहूंगा हम लोग जानते हैं कि चाहे हमारा प्रदेश हो, चाहे अन्य कई प्रदेश पानी के संकट से जूज रहे हैं हम अपने प्रदेश की बात करें तो पानी निरंतर घटता चला जा रहा है खास करके जमीन का जो पानी है उसका लेवल कम होता जा रहा है और जब हम ध्यान करते हैं तो पानी का उप्योग भी हम कुछ कम सोच समय करके करते हैं सोचे समझे बिना पानी का ज्यादा अप्योग करना इस समस्या को और आगे बढ़ा रहा है कुछ इलाका हरियाना में ऐसा है जिसको हम डार्क जोन के रहें लग गए हैं वहां का पानी का लेवल पिछले बीस वर्षों में निरंतर नीचे जाता जा रहा है अगर मैं आंक्डों में बात करूँ तो हरियाना के 36 बलोक ऐसे है जो पिछले 12 वर्षों में दुगना गहराई तक पानी चला गया है अर्थाद कहीं 10 मीट गहरा था तो आज वाँ 20 मीट गहराई हो गयी है और कहीं 20 मीट गहराई थी तो 40 मीट गहराई हो गयी है और यदि इस पानी इस गती से पानी नीचे जाता रहा तो आने वाले बारा वर्ष के बाद ये पानी इतना गहरा चला जायेगा कि उसका उप्योग करना भी हमारे लिए कठिन हो जायेगा तो इस पानी को बचाना ये हमारे लिए बहुत आउशक है पानी अमरी ध्रोवर है इस पानी को हम अगली पीड़ी को दे करके जाने के लिए हर संभव प्रतन करना हमारी लिया निवारे है अगर पानी हम बचा लेंगे खास करके किसान बंदुई सोर्धान करें तो किसान पानी को जमीर में से निकालता है तो केवल पानी नहीं निकाल रहा है बलकि अपनी अगली आने वाली पिल्डी के लिए संकट भी खड़ा कर रहा है तो हम यह मान कर चलें कि जहां जमीर मेरी संपत्ती है उसके नीचे का पानी ये भी मेरी संपत्ती है जहां मैं अपनी आने वाली पिल्डी को अपनी संपत्ती ये विरासत में दे कर जाना चाहत रहा हूँ वहीं जमीन पानी सहित अच्छा पानी उपलब्द रहे वो भी मुझे विरास्त में दे कर जानी है बिना पानी के अगर मैंने जमीर विरास्त में दी तो आने वाली पेड़ी के लिए जमीर भी उपयोगी नहीं रहेगी इसलिए हमें कारकम का आज गुशना कर रहे हैं कि मेरा पानी मेरी विरास्त मीरी जमीर का जो पानी है वो भी विरासत है अपनी अगली पिड़ी करको दे कर जाने के लिए तो इस योजना के अंतरगत एक योजना बनाई गई है किसानों के लिए कि हम इस सीजन में जो धान बोने वाले किसान हैं हर्याणा के कुछ खेत्र में जा पानी की गराई बहुत ज़्यादा हो गई है धान नब हो ये अपील ये करने के लिए आपके सामने माज आया हूँ और इसके लिए एक योजना बनाई गई है इस योजना का मैं आपके सामने विस्तार से बताना चाहता हूँ उसमें ऐसे हमने पहले चरण में हर्याना के वो ब्लॉक छाटे हैं जहां पानी की गराई 40 मिटर से ज़्यादा हो गई है और उसमें ऐसे 19 ब्लॉक आते हैं हर्याना के जहां 40 मिटर से ज़्यादा की गराई है लेकिन 11 ब्लोक ऐसे हैं जिसमें धान नहीं होता है सामनेतिया दक्षन हरियाना के वे ब्लोक है 8 ब्लोक ऐसे हैं जहां पानी 40 मिटर से ज़्यादा गेरा है और धान की वाँ बिजाई होती है ऐसे ही वोक शेत्र भी इसमें शामिल किये हैं जहां पावर का जो हमारा लोड है जो हम पंप हाउस लगाते हैं उसकी जो हाउस पावर है 50 अरुपाउस से उपर ऐसा जो ख्षेत्र है वहां भी हम धान के ऐसे किसानों को आग्रह करते हैं कि उसमें धान मैंसा नहीं कहता कि मत बौएं जितना पहले हम बौई करते हैं उसका 50 परिशत इस बार हम धान बौएंगे अताथ 50 परिशत भी हम पानी छोड़ते हैं उसमें पानी की मातरा कुछ बचती है और मैरा विश्वास है कि आने वाले वर्षों में वहां पानी का ल है हम अन्य फसले वी कल्क के रूमें बौएं चाय उसमें मक्का की फसल है वहां पर हम लोग दालें भी बो सकते हैं अरह रह है वैसाखी मूंग है उड़दम बो सकते हैं कुछ अलाकों में कपास की खेती होती है कहीं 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 पर हम सबजियां और बागवा नहीं ये भी कर सकते हैं और साथ में कहीं तिल की खेती ये भी हो सकती है तो इन सब फसलों के लिए हमको अपने योजना बना कर और फसलों का विविधिकर्ण ये करना चाहिए इन फसलों के विविधिकर्ण करने से निश्यत रूप से हम हिसाब लगाएंगे कि हमको कितना लाब किस फसल मे होता है मेरा निवदन है कि हम पैसों के हिसाबता में गंड़े में अगर लगेंगे तो हमारा जो मूल उद्देश है उससे हम भटक जाएंगे अर्थात हम अपनी पीड़ी को विरासत में जमीन के साथ पानी बिदे कर दे जाना चाहते हैं तो उसका हिसाबता ठीका लगाना च कि जो बंदू अपनी निश्चित मातरा में छोड़ते हैं अपना धान बोना छोड़ते हैं तो हम उनको गोशना करते हैं कि साथ हजार रुपया प्रती एकड़ ये हम इस सीजन में धान नब होने किया उसमें और जो फाइनेंशल प्रोथसान राशी के रूप में ये दिया जाएगा इसके साथ उनकी प्रक्यूर्मेंट खास करके मक्का और दाले इनकी प्रक्यूर्मेंट ये हम निश्चित रूप से करेंगे इसकी गारंटी दी जाती है क्योंकि मक्का इसकी प्रक्यूर्मेंट करना आवशक है बड़ी मातरा में ये होगा दालें भी बहुत कम मा पात्रा में होती हैं जितनी भी होंगी उसकी प्रकूर्मेंट यह अवश्यक्करेंगे तो नियुनतम समर्थनNewly पर उनकी की जाएगे मक्का इसकि लिए श्क्राइब करते हैं उनका भी मंपलब्द करा ही जाएग्ई साथ ही मक्का rank की वरसा संमन्नित मंडियों में यह मकराएंगे धान की वेकल्पिक फसल उगाने पर यानि जो धान छोड़का दूसरी फसले उगाते हैं वो यदि माइक्रो इरिगेशन ड्रिप से चाई इसकी वस्ता करते हैं तो उन्हें भी पिचासी प्रश्चत की ये सबसिडी अर्थात अनुदान राशी ये भी दी जायेगी मक्का भी जाये करने वालों को अच्छा बीज मिले इसके लिए पांच से सिंगल क्रॉस जादा प्रोड़क्टिविटी वाले मक्का के बीज ये भी उपलब्द कराने के लिए कुछ कंपनियों को सूची बद किया जायेगा फसल के सिवेधिकर्ण कारकम को लोगों को जानकारी मिले इसकी सूचना शिक्षा संचार अर्थात इसका प्रचार करने का काम भी ये किया जायेगा और एक वेब पोर्टल ये भी उपलब्द कराया जायेगा जिस पर हम अपड़ी आने वाली कठनाईयों को हल करने के लिए जानकरी दे सकें इस सारे के लिए पूरे क्षित्र में अच्छी पैदावार मिल सके इसके लिए कुछ एग्जिबिशन प्लॉट्स ये भी बनाए जाएंगे ताके हम लोग उसका लाब ले सकें हाँ यदि इन ब्लॉक में कहीं पर किसी गाउं में अत्वाकिसी क्षित्र के अ भानी 35 मिटर से उपर है ऐसे किसान धान बुआई के लिए मंजूरी ले सकते हैं उनको किसी परकार से कोई कठनाई नहीं आने देंगे वो धान की बुआई कर सकते हैं और अन्य यदि जो हमारे ये ब्लॉक हैं इन ब्लॉक के इलावा जहां हमने इसकी सुचना जो ब्लॉक् के भी किसान धान छोड़ना चाहते हैं तो पूरु में सुचना दे करके प्रोसान राशी के लिए आवेदन कर सकते हैं उनको भी दिया जाएगा ये ब्लॉक्स जिन में इस योजना को लागू किया जा रहा है 19 ब्लॉक्स में 8 वो ब्लॉक जिनके अंदर धान की वाई होती ह है उनके नाम में आपके सामने बता रहा हूं जिसमें कैथल जिले का सीवन और गूला इसी परकार सिर्सा जिले में केवल सिर्सा और फत्यवाद जिले में रतिया कुर्शेतर जिले में शहाबाद इसमाईलाबाद पीपली और बबैन ऐसे ये आठ ब्लॉक होंगे ये पंचैती जमीन जो ठेका पर दी जाती है इसमें भी ये जो लेवल है 40 की बजाए हमने 35 मिटर रखा है कि 35 मिटर से नीचे जहाँ पानी चला गया वहां पंचैती जमीनों को ठेका देने के बाद भी वहां धान की बिजाई वर्जित रहेगी ऐसे जो पांच ब्लॉक हैं जि पंचैती जमीन के ओपर धान की विजाई करना ये मना रहेगा ऐसा जो प्रोसान राशी है जहां पंचैती जमीन है वो राशी पंचैतों की दी जाएगी ताके पंचैत यदि कम राशी भी उनको अपने कंटेक्ट में मिलती है उसके कारण से उनकी जो ख्षती पूर्ती है वो की जा सकती है मित्रो मैं पुना इस बात को उसी प्रकास से रखोंगा कि ये योजना केवल इसलिए बनाई जा रही है कि हम आने वाली पीड़ी को पानी जो है भरपो मातरा में छोड़ करके जाए अन्य था पीड़ी हमें आने वाली पीड़ी भविश्य में वो निश्य हुई है तो भी अब हम इसको शुरू करें हम पानी के जो प्रबंद कर रहे हैं उनमें हम इस योजना के माध्यम से हरियाना का पानी बचाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं वैसे हम अन्य राज्यों से भी अपने पानी का हिस्सा लेने के लिए बहुत सी योजना बना रहे हैं चाया उसमें लखवार डैम हो रेनुका डैम हो किसाओ डैम हो और एस्वाइल की लड़ाई भी हमारी बराबर जारी है इस अन्य प्रदेशों से पानी लेने की इस प्रक्रिया को हम और आगे बढ़ाएंगे ताकि हमारा किसान जो भी कोई घठाई है उसमें उस दक्षन हर्यना का खास करके किसान उसमें और अधिक पानी प्राप्त करके और अपनी खेती को और ठीक प्रकार से कर सके पीने का पानी अत्वाव द्योग के लिए पानी इसकी भी कमी ना आए इसके लिए भी हम लगातार चिंतित है इस नाते से मेरी अपील है कि आप धान का मौ छोड़कर और यदि अन्य फसलों को उगाएंगे और उसमें इस उदेशे की पूरती करेंगे तो बहुत बड़ा एक योग सफल ये काम होगा पिछले साल हमने इस योजना की घुशना की थी प्रधानमंत्री जी ने स्वम इसकी परशेंशा की थी और मैं मानता हूँ कि प्रधानमंत्री जी के बहुत दिल के निकट ये विशह है कि हम कि इस प्रकास से पानी बचाएं बहुत सी अन्यविश है जो आजकल पिछली बार भी मनें कहा था प्रक्योरमेंट है उस प्रक्योरमेंट में बहुत अच्छा काम पूरे ख्षेत्र में चल रहा है ठारा सो गिहों की मंडिया और लगभग दोसों से उपर सर्सों की मंडिया उनमें सफलता पुरुवक प्रक्योरमेंट ह हो रही है इस समय तक साड़े चार लाख मेट्री टन से अधिक सरसों की आवक हो चुकी है और लगबग 50 लाख टन से उपर गिहूं की आवक हो चुकी है सरसों की फसल विक्री के एवज में 800 कोड़ रॉपया किसानों के खातों में यह जा चुका है और इसी परकार गिहूं के लिए भी तो इस समय पूरी सिवाएं चाहे बड़ी-बड़ी सिवाएं हैं चाहे सुटी सिवाएं हैं वो प्राया-प्राया उनका रोजगार लोगों का समाप्त हो गया है जो द्योगिक हिकाईया है वो भी पिछले दिनों में बंद हो गई थी दुबारा से उनको चलाने के लिए अभी प्रतन किये जा रहे हैं और उन दोनों के मुकाबले में यदि हमारा कृषिक शेत्र हमारा किशान बंद हो है अपेक शाक्रित सुरक्षत है और इस सुरक्षा के कारण से हमारे पर एक बहुत बड़ी जिमवारी आती है कि हम सारे समाज को पूरे प्रदेश को आगे बढ़ाने में अपना से योग करें सबको साथ लेकर के चलें निश्य दुरूप से इस भविश्य में किसान का बहुत बड़ा एक दाईत्व यह हमारे कंदों पर है उस दाईत्व को संभाल करके हम चलें और अपने इस पूरे योगदान में हम लोग आगे रहें समाज की सेवा करना न भूलें ये भी हमारे उपर जिम्वारी एक दाई तो आता है अभी आज कल जो हमारा मजदूर है चाहे वो कृशी से जुड़ा मजदूर है उद्योग से जुड़ा मजदूर है उसके मन में कोत्वा लाया है कि अज़्सानों को आस्वाषन दिया था किया आपका एक एक दाना खरीदेंगे ऐसे मेरा Аसवाषन इन मजदूर बंदू हो से हम एक एक मजदूर की प्रदेश के लोग हर्याना में रहते हैं उनको वापिस भीजने की जिम्मवारी यह हमने अपने अपने उपर लिए आज भी एक ट्रेन हिसार से और बिहार के लिए चलाई गई है लगबारा सुबंदू उसके अंदर गए है त्यान रखिए ऐसे सब बंदूं की वापसी बिना पैसे के निशुलक होगी किसी को किसी व्यक्ति को इस किसी के बैकावे में नहीं आना चाहिए कोई पैसे मांगता है उसको बिलकुल पैसे देने की आफशकता नहीं है हम उनको भेजेंगे लेकिन मेरी फिर अपसे अपील है कि जो लोग उद्द्योग में लगे हैं उनको इस बात की चिंता छोड़नी चाहिए क्योंकि मैं आपको एक और तथे से अवगत कराता हूं कि आप जहां आज काम में लगे हैं यहां जिस प्रदेश में आप जाना चाहते हैं वहां से स्थितियां बहुत बेतर हैं रोजगार अच्छा है यहां का वातावन अच्छा है करोना पर भी हमारा कंट्रोल है आप जिस प्रदेश के रहने वाले होंगे वहां के करोना के स्थिति जरूर जानी है वहां इससे भी बदतर स्थिति हो सकती है खराब स्थिति हो सकती है आप जिस समय में यह सब निर्णे लेने की एक परकास से विचार आया है उस निर्णे को पुना सोचिए कि हम तो आपको भी घर जाने के लिए योजनाय सब बनाएंगे लेकिन जितने लोग कम जाएंगे उतना आपका भी लाब होगा और उतना प्रदेश का भी लाब होगा यह संक्त्रम के काल में अपने स्थान पर रहना यही बचाव कामारा एक समय है इसका जरूर हम लोग ध्यान चुरूआ है अभी यह बढ़ोत्री पर है हम भले ही अपने आसपास के प्रदेशों से अच्छी स्थिती में हैं चाए वो दिल्ली हो राजस्तान हो पंजाब हो उत्रपदेश हो इन सब प्रांतों से हमारी स्थिती अच्छी है चारों तरफ से हम भी घरे हुए इन प्रांत हो गये हैं जिसमें अभी भी एट्टिव जो हॉस्पिटल में दाखिल हैं दोसों नवासी हैं जो ठीक हो गये हैं वो दोसों साथ हो गये हैं और जिनकी मृत्य हो गई historical छे लोग जिनकी मृत्य हुई है उनका हमें बहुत एक दुख है तो इस नाते से हम लोग इसकी सावधानी बरते हुए अपने अपने क्षेतर के अंदर social distancing वो बना करके रखें किसी प्रकार की सूचना जो सरकार की और से मिलती है उसका पूरा पालन करें इसमें कहीं भी डहलाई न बरते हैं क्योंकि करोना को रोकना यह भारी प्रात्मिक्ता है खास करके दिल्ली के आसपास के जो जिले हैं उनमें सावधानी बरतना बहुत है क्योंकि वहीं से द्यानिक आने जाने वाले लोग मुंजिलों के अंदर प्रभाव ज्यादा छोड़ रहे हैं इसलिए इसका हम ध्यान रखें जहां तक क्रोना से बचना है तभी हम बच सकते हैं क्योंकि यह थोपी जाने वाली बात नहीं है हम सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें घर में रहें स्टे अठ होम सैनिटाइज वरसल फर्थात सैनिटाइजिशन का प्योग करें मास्क लगाए हर समय अपने हाथों को धोने का काम रख हैं तो इस नाते से इसको हम ठीक रखेंगे बाजार खोलना हम चोके अपनी आर्थिक गत्विदियों को आगे बढ़ाना चाहते हैं ऐसा यदि इन कामों को नहीं करेंगे तो एक बहुत बड़ा रिसेशन बहुत बड़ी एक आर्थिक मंदी यह आने का खत्रा है इसलिए हम हम अपने इस वहर को बना कर रखें कि हमने इसकाल गत्विदियों को चलाना भी है बजार खोलने भी है लेकिन शोशल डिसनसिक बना कर रखनी है कोई बी दुकान हो सबजी की हो वो फिर बजार के अंदर हमारे आवशक दैने को प्योंकी वस्त्वों को खरीदने की बात हो क लोगों ने हमको एक चीज की जानकारी दी है कि देश बर में एक योजना बनाई गई है कि जो 4000 कैदी सारे देश बर में तो बहुत बड़ी संख्या है लेकन हरियना प्रांत में 4000 जो कैदी हैं जिनको पैरोल या अंत्रियम जमानत ये मार्च में दी गई थी उनको रहा किया गया था इनकी पैरोल की अवधी जो पहले जितनी भी अवधी उनकी थी उसको आगे पांच सब्ता के लिए और बढ़ाया गया है जो भी जेल विखा का स्टाफ या कहदी जब भी वापिस जेल में जाए तो उनका पहले कोविट टेस्ट कराकर के मां भीजा जाएगा उन लोगों को इसलिए रखा गया कि जेल की अंदर जो भीड है उस भीड में कहीं कोरोना वाइरस का कलाव न हो जाए इसकी वी जानकारी आपको मैंने देनी हैं अंत में कुल मलाकर मेरा पुने आप से आग रहा है कि किसान के ह चाहिए कि आप प्रदेश के मालिक हैं अपने आपको प्रदेश का मालिक बनकर इस प्रदेश की आर्थिक तरक्की में इस प्रदेश की सेवा में हम लोग आगे रहें यही मेरा आपसे निविदन है आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार